तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पियर और Pier Cap के वॉल्यूम के बारे में। ये सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में मैं आपको एक अलग शेप का वॉल्यूम निकालना सिखाया था पियर और Pier Cap का ही, ठीक है, एलिवेटेड bridge में जो आप देख सकते हो। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये शेप का। तो ये शेप थोड़ा अलग है पिछले वाले वीडियो से, और ये रिक्वेस्ट भी आया था, ऐसा नहीं है कि मैं खुद से बना रहा हूँ, रिक्वेस्ट भी आया था उसी वीडियो पे, तो ही मैं इसको बना रहा हूँ। तो ये देख लीजिएगा जाके, उस वीडियो को भी देख लीजिएगा जो मैं लास्ट क्लास में बताया था, वो भी आपके लिए कामदार होगा, ठीक है। तो चलिए इसको जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपका ये पियर है जो आप नीचे देख रहे हो, पिलर टाइप का। कोई भी bridge को आप देखते हो ना तो नीचे देखना एक पिलर टाइप का खड़ा रहता है, तो वो है आपका पियर। अब उस पियर के ऊपर में क्या होता है, Pier Cap होता है, जो कि ये है, ठीक है। अब इस Pier Cap के ऊपर में आपका क्या होगा, यहाँ पे आपका बियरिंग बैठता है, और इस बियरिंग के ऊपर आपका क्या रहेगा, गार्डर रहता है। गार्डर के ऊपर में आपका रोड का जो सेक्शन आता है वो सेक्शन आके बैठता है, और उस सेक्शन के ऊपर में हमारा रोड पे गाड़ी चलता है। तो ये नॉर्मल फंडा है। तो जैसे बिल्डिंग में देखोगे ना, तो बिल्डिंग में सबसे पहले पाइल होता है एकदम नीचे, वैसे ही bridge में सबसे पहले नीचे पियर होता है। अब पाइल के ऊपर में हम लोग क्या करते हैं, कैप बैठाते हैं, पाइल कैप बैठता है। तो यहाँ पे पियर है तो पियर का Pier Cap हो गया। उसके बाद अलग अलग पार्ट ये डिवाइड हो जाता है। तो जनरली क्या है कि सबसे पहले हमारा लोड कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होता है, इस सेक्शन में सबसे पहले हमारा रहेगा जो रोड का सेक्शन एकदम ऊपर में रहेगा ना, जो देखना एकदम रोड का सेक्शन रहता है एक पतला सा, ठीक है। ये जनरली प्रीकास्ट होके आता है और आके बैठा दिया जाता है। तो जो भी गाड़ी यहाँ पे चल रही है, पहले सबसे पहले ये लोड लेता है। ये लोड लेके क्या करता है, अपने नीचे जो गार्डर है वो गार्डर पे ट्रांसफर करता है उस लोड को। वहां से बियरिंग क्या करता है, बियरिंग के थ्रू वो लोड ट्रांसफर होता है आपका Pier Cap पे। ये जो Pier Cap है ये इसके नीचे बैठा रहता है, ठीक है। और इस Pier Cap के थ्रू वो सारा लोड क्या होता है, हमारे पियर के थ्रू ग्राउंड में ट्रांसफर हो जाता है वो लोड। तो ये जनरल फंडा है लोड डिस्ट्रीब्यूशन का, लोड ट्रांसफर का। तो आज के वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि इस शेप का जो वॉल्यूम है इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। पहले डायमेंशन जान लेते हैं। मान लीजिए ये पियर है मेरा, ठीक है। ये पियर का आपका पड़ जाएगा ये 1.5 मीटर लेंथ, ठीक है, ये लेंथ इतना है, और हाइट कितना है 12 मीटर लेंथ। जो मैं लास्ट में पकड़ा था वही मैं पकड़ा हूं यहाँ पे। अब इसका अपना विड्थ भी तो है, ये 2D में आप ड्राइंग देख रहे हो, लेकिन जब 3D में देखोगे तो ये पियर कैसा रहेगा, ये पियर आपका ऐसा रहेगा जब 3D में देखोगे तो, ठीक है। ये रेक्टेंगुलर सेक्शन में भी हो सकता है, स्क्वायर सेक्शन में भी हो सकता है, सर्कुलर सेक्शन में भी हो सकता है। तो मैं इसको क्या करता हूं, रेक्टेंगुलर सेक्शन में बना देता हूं। ये 1.5 मीटर है, मान लीजिए ये आपका 1.5 मीटर है, तो इधर जो पार्ट जा रहा है ना, इसको मैं मान लेता हूं 2 मीटर, ठीक है। मान लीजिए मैं यहाँ पे कैलकुलेट करना आपको सिखा रहा हूं, अब ड्राइंग में आप देख के बोलोगे सर ये तो लग नहीं रहा है 2 मीटर का। मैं बोल रहा हूं ना, बहुत कोई ऐसे भी सवाल बोल देते हैं कि सर अब दिखता नहीं है कि ये 2 मीटर का है, आप कैसे इसको 2 मीटर मान रहे हो, समझाओ मुझे। अब मैं उनको नहीं समझा सकता ये चीज, तो मैं यहाँ पे एक समझाने के लिए पकड़ लिया हूं 2 मीटर, ठीक है। तो और इसका हाइट कितना है यहाँ पे 12 मीटर। तो सबसे पहले हम वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेते हैं इस पियर का, उसके बाद आएंगे इस पार्ट में, क्योंकि इस पार्ट को थोड़ा समझना होगा आप लोग को, ठीक है। इसमें मैं मान लेता हूं, इसको मैं मिटा दूं पहले, मैं आपको पहले डायमेंशन बता दूं कहाँ पे क्या है।
सर ऊपर वाला जो पार्ट है ये पार्ट है मेरा सात मीटर का, ठीक है, सेवन मीटर। और नीचे वाला जो आप डायमेंशन ये वाला देख रहे हो ये टोटल है आपका 3.5 मीटर, ठीक है, 3.5 मीटर। डेढ़ मीटर तो जाएगा ही, और डेढ़ मीटर के बाद जो भी बचता है ना वो मान लीजिए इधर और इधर डिस्ट्रीब्यूट हो गया इक्वली, तो 3.5 मीटर ये है आपका। और हाइट में मान लीजिए ये है आपका 600, मतलब 0.6 मीटर, और जो बाकी का नीचे है वो भी 600, मतलब 0.6 मीटर, ठीक है। मिलीमीटर का हो तो 600 मिलीमीटर, ये भी 600 मिलीमीटर। समझ में आ गया? ये दो पार्ट में अलग अलग शेप है ना, ये जाके एक शेप अलग बनाता है, नीचे वाला शेप अलग बनाता है ये कर्व से, ठीक है। तो ये हाइट अलग पकड़ बताया मैंने, ये हाइट अलग बताया है, ये वाला हाइट 600 है, ये वाला हाइट 600 है। सबसे पहले हम लोग वॉल्यूम निकालते हैं इस पियर का, नीचे वाला पार्ट का। ध्यान से, ये तो बहुत ईजी है, ये लोग मुझसे पहले आप लोग करके बैठ जाओगे अभी। तो पहले निकाल लेते हैं वॉल्यूम ऑफ पियर, तो क्या होगा, L into B into H, ठीक है, L into B into H। Length कितना है 1.5 मीटर, तो 1.5 इंटू ये वाला मैंने विड्थ कितना बताया था 2 मीटर, तो ये 2 मीटर आ गया, ठीक है। जो मैंने याद है ना यहाँ पे 3D बना के दिखाया था आपको, ये 1.5 मीटर है और ये वाला पार्ट जो इधर जा रहा है वो 2 मीटर है, तो वही 2 मीटर इंटू हाइट, हाइट कितना है 12 मीटर, तो ये 12 डाल दो, इसको कैलकुलेट करो ये कितना आएगा। तो चलिए झुंझुना में इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये आएगा 1.5 इंटू टू इंटू ट्वेल्व, ये आएगा 36, तो 36 क्यूबिक मीटर, ठीक है, या आप बोलो एम क्यूब, जो भी बोलना है आपको। तो हमारा पियर में टोटल concrete कितना लगने वाला है 36 क्यूबिक मीटर। अब हम लोग निकालेंगे Pier Cap का, तो ये है हमारा Pier Cap. Pier Cap को निकालने से पहले आपको इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देना होगा, ठीक है, ये एक बार में नहीं निकलेगा। हाँ, अगर आपके पास ऑटोकैड है ना तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। ऑटोकैड में आप क्या करोगे ना, जल्दी से आप एरिया वाला कमांड लेके या आप पॉलीलाइन ड्रॉ कर लो, जो भी बहुत सारा तरीका है, बहुत सारे तरीके से एरिया हम लोग निकाल सकते हैं ऑटोकैड में। आप लोग क्या करना है, पहले ये सरफेस का एरिया निकाल लेना है, ये सरफेस का एरिया, और उसको मल्टीप्लाई कर देना है इसका जो थिकनेस होगा। जो Pier Cap होगा ना, वो Pier Cap तो पतला नहीं होगा, वो Pier Cap तो आपका चौड़ा होगा, उसका थिकनेस होगा ना, वो थिकनेस आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल वॉल्यूम निकल जाएगा। लेकिन मैनुअली हम लोग को निकालना है, तो मैनुअली कैसे निकालेंगे, पहले ये डायमेंशन तो आपको समझ में आ गया, ठीक है, ये डायमेंशन समझ में आ गया है, और इस डायमेंशन का जो थिकनेस है वो कितना है, मतलब ये जो कैप आपका जो जाएगा ना, ये तो ऐसा आपका थिकनेस रहेगा, ये कैप जो ऐसे जाएगा इसका तो अपना एक थिकनेस रहेगा ना, ये थिकनेस मैं यहाँ पे मान लेता हूं दो मीटर। जितना पियर मेरा उधर घसक रहा था, Pier Cap का जितना विड्थ था उतना ही मैं ये भी पकड़ लेता हूं, ठीक है, दो मीटर। तो अब क्या करते हैं, इसको मिटा देते हैं। ये थ्री डी के लिए मैंने आपको समझाने के लिए बना दिया था दो मीटर। मान लीजिएगा ये दो मीटर यहाँ पे आपका विड्थ है, समझ में आ गया। इसको दो पार्ट में पहले डिवाइड कर लो। सबसे पहले आपका पार्ट वन यहाँ पे और पार्ट टू नीचे, ठीक है। पार्ट टू नीचे कहाँ तक, पार्ट वन कहाँ तक, बीच से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए ये वाला। अब देखिए ऊपर वाला शेप बन गया आपका रेक्टेंगुलर और नीचे वाला आपका बन गया ट्रेपेजियम, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग शेप वन जो है ना, उस शेप का हम लोग को पहले वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ शेप वन, तो शेप वन का कैसे वॉल्यूम निकलेगा, L into B into H. Normal जो रेक्टेंगुलर का होता है, तो चलिए डाल देते हैं L लेंथ, ये लेंथ कितना है सात मीटर, तो यहाँ L की जगह यहाँ पे सेवन आ गया। इंटू ब्रेथ, ब्रेथ कितना है, ये जो सेक्शन आप देख रहे थे इसको मैं काट के क्या करता हूँ, बाहर निकालता हूँ, इसको मैं बाहर निकालता हूँ। तो आपको ये अभी ऐसे दिख रहा है, इसका तो खुद का एक थिकनेस भी है ना, इसका खुद का एक थिकनेस भी है। तो लेंथ है आपका सेवन मीटर, लेंथ है ये सेवन मीटर, तो ये भी है आपका सेवन मीटर ना, ठीक है। और इसका जो ये आप जो पार्ट है, जो यहाँ पे ब्रेथ मैं बोल रहा हूँ, ये कितना है, ये मैंने बताया था दो मीटर, तो ये दो मीटर है। और हाइट यहाँ पे कितना हो गया, हाइट कितना है देखिए 0.6 मीटर मैंने बताया था, तो वही 0.6 मीटर क्या करेंगे यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। अब वैल्यू पुट कीजिए, लेंथ मेरा सेवन मीटर, सेवन मीटर डाल दिए, ब्रेथ मेरा कितना है दो मीटर, ठीक है, दो डाल दो, इंटू हाइट मेरा कितना है, जस्ट इस सेक्शन का जो पार्ट वन है ना, पार्ट वन का हाइट कितना है 0.6 मीटर, तो 0.6। अब इसको कैलकुलेट करो, देखो कितना आता है, seven into two into point six, eight point four, eight point four cubic metre. तो पार्ट वन वाले में मेरा टोटल जो वॉल्यूम लगने वाला है concrete का वो कितना लगेगा, 8.4 क्यूबिक मीटर। अब जो पार्ट टू है, नीचे वाला पार्ट, इसका निकाल लेते हैं, तो इसका चलो कर लेते हैं, वॉल्यूम ऑफ शेप टू, ठीक है। शेप वन मेरा कैसा था, ये वाला शेप था, थ्री डी में देखोगे तो ऐसे। अब वॉल्यूम ऑफ शेप टू कैसा है, ये नीचे वाला ना, इसको क्या करता हूं मैं काट के यहां निकाल लेता हूं। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। देखिए इस तरीके से आपको ये शेप देखने को मिलेगा। तो नॉर्मल ये तो रहेगा ही, उसका थिकनेस उधर बढ़ जाएगा। तो चलिए इसको बैठा देते हैं। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है ये जान लीजिए। ये ट्रेपेजियम है ना, तो इसका फॉर्मूला होता है, मैं यहाँ पे वॉल्यूम निकाल रहा हूं तो सबसे पहले एरिया निकालूंगा, उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा लेंथ से। तो एरिया इंटू लेंथ क्या होता है, हमारा वॉल्यूम होता है। तो एरिया होता है ट्रेपेजियम का sum of parallel sides Sum of parallel sides divided by two into height, ठीक है। इतना अगर निकाल दोगे तो एरिया हो गया, और इसी को अगर मल्टीप्लाई कर दोगे आप विड्थ से तो वो हो जाएगा हमारा वॉल्यूम, ठीक है। तो चलिए डाल देते हैं। अब देखिए किसका sum of two parallel sides कौन सा, ये पार्ट जो है ना इसको मैं निकाल के यहां बनाता हूं। ये देखिए ये ऐसा है ना, तो ये वाला लेंथ और ये लेंथ तो मेरा पैरेलल है एक दूसरे का, तो इसी का समीशन बोला है, सम करके बताना है, यहाँ पे लिख देना है। तो ऊपर वाला पार्ट कितना है, ये ऊपर वाला पार्ट कितना है, ये है मेरा सेवन मीटर, और नीचे वाला पार्ट कितना है, टोटल था मेरा ये थ्री पॉइंट फाइव मीटर, मैंने यहाँ लिखा था, ठीक है। तो वही करना है यहाँ पे seven plus three point five divided by two into height. यहाँ पे हाइट कितना है इस सेक्शन का, मेरा ये टोटल हाइट कितना है, देखिए मैंने यहाँ पे डाल दिया जीरो पॉइंट सिक्स मीटर, तो वो जीरो पॉइंट सिक्स आप डाल दो। इसको आप मल्टीप्लाई आपको किससे करना है, विड्थ से। कि कौन से विड्थ से, मतलब ये जो आपका था वो तो चौड़ा है, उसका कोई तो एक थिकनेस है, वो थिकनेस कितना है, जितना ये वाला पार्ट था, ये दो मीटर था ना, ये दो मीटर था, तो उतना ही तो मेरा ये भी पार्ट जाएगा, तो इंटू टू, बस इसको आप कैलकुलेट कर दो, ये टू से ये कट जाएगा, ठीक है। तो ये देख लीजिए ऊपर वाला कितना है, seven plus three point five into point six, six point three, तो सिक्स पॉइंट थ्री क्यूबिक मीटर। तो वॉल्यूम ऑफ पियर तो मेरा निकला हुआ था, अब टोटल Pier Cap में मेरा कितना वॉल्यूम लग रहा है, तो Pier Cap में, Pier Cap में मेरा टोटल वॉल्यूम लगेगा ये वाला eight point four plus six point three, ये दोनों को ऐड कर दीजिए, जो भी आएगा आपका चार तीन सात, आठ छः चौदह, फोर्टीन पॉइंट सेवन क्यूबिक मीटर। तो टोटल वॉल्यूम आपका कितना लगने वाला है, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, टोटल आपका कितना लगेगा, टोटल टोटल लगेगा आपका 14.7, ये Pier Cap में, और यहाँ पे है 36 आपका, प्लस 36, तो देख लीजिए कितना है, 14.7 प्लस 36, 50.7, 50.7 क्यूबिक मीटर। तो टोटल वॉल्यूम आपका 50.7 क्यूबिक मीटर लगने वाला है इस पियर और Pier Cap को जस्ट कॉन्क्रीटिंग करने के लिए। समझ में आ गया। अब इस वॉल्यूम में आपका रेनफोर्समेंट भी घुसा हुआ है, जब आप लोग इसको बनाओगे तो रेनफोर्समेंट तो डालोगे, तो इस वॉल्यूम में से आपको रेनफोर्समेंट का जो वॉल्यूम है वो माइनस करना पड़ेगा, लेकिन जनरल साइड पर नहीं करते हैं, बहुत जगह किया जाता है। तो अगर आप लोग को जानना है कि कैलकुलेट कैसे करना पड़ता है कैसे नहीं, तो वो आप कमेंट कीजिएगा, मैं इसे वीडियो बना के डाल दूंगा। आप लोग को इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो वीडियो कैसा लगा है जरूर बताइएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, जस्ट शेयर कीजिए, उसी में मैं खुश हूँ। आज के वीडियो में इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में फ्यू क्वेश्चन लेके आऊंगा आप लोग के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।